हेलो फ्रेंड्स, आज हम अन्बॉक्सिंग करेंगे सन बेबी बाट टब का, इसको हमने एमाजोन सेलर से पर्चेस किया है इस प्रोडेट को, भैतरीन पैकिंग में आया है प्रोडेट आप देख सकते हो, कितना मजबूत पैकिंग किया है एमाजोन वर्लोने कार्बोर के जन्ट अप्रोड बाट आप देख सकती हो, कवरीं और नहीं होगा है ये बात थीलि चेर है, बात थीलिं चेर है ये वाला बाट थीलिंचेर है ये वाला बाट दब है सफएध पलर में इसका ऊपलर में सफएध बैट हैं है यहां पर आप देखसकते हो इस बाँ शीलिग के इसके अंदर हमें अजेश्ट करना पड़ेगा इसके नीचे जो और आपर का यह दिये हैं जिस्लीप नहीं हो करें इसको हम 0 2 2 जमत कर सकते हैं जैसे आपका बेबी बढ़ जाएगा तो हम इसको चेर को हटा देंगे बेबी को इस बाट टब के अंदर बटा के भी हम हिला सकते हैं यहां पे आप देख सकते हो इंडिकेटर दिया है वाटर लेवल इंडिकेटर 20 लिटर्स 15 लिटर्स 10 लिटर्स और वार्निंग इंस्ट्रक सकते हो बेबी में सोफ शैंपो यहぎां अगरा जो बेबी ऐस्तमाल करने वाली चीजे होते हैं उनको हम इस्तमाल करके इस को यूजर सकते और यहां पे आप देख सकते हो रिमाटत ओर रम। आप पानी महलाने के बाद इस वाट्र को मैं ऑना हो समय अगर नहीं कर नहीं करना है COPOM बन करें वाट्र स्टोरेज कर सकते हैं बन करें बचों को हमें 20 को पूल के टरा सुमीं फुल में लियूजर यू पूल पिछ टार सकते हैंच समय और यह इसका ग test वेट है 3 kg है इस बातिंग टब का वेट विद सीलिंग चेर और ये टब का इंक्लूडिंग का वेट है 3 kg इसका कॉस्ट पड़ा है हमें 11,199 रौंड फिगर 1200 रुपीज का ये बातिंग टब बढ़ा है बैतरिम क्वाल्टी है और पीछे भी आप देख सकते हो ग्रीप है ग्र अगर बात्रूम इस्तमाल कर रहे हो या तो किचन सीलिंग पर किस तरह बी यूज़ कर रहे हो तो इस लिप नहीं होगा रबर ट्यूब दिये हैं यहां पर भी चार रबर ट्यूब जो श्लिप नहीं होगा एक ग्रिप पकड़ेगा बेख सकते हो किस तरह है इस टब को कि एगदम कलर वाईट कलर है सपेद कलर मे सब्सक्राइब क्यूब जरूर कीजिए हमारे चैनल को